आप लेक्चर में लास्ट तक रहिएगा, रीजन ये होगा कि पता नहीं क्या बीच में आपको एक्स्ट्रा पढ़ाऊं, ठीक है, जो आपका मिस हो जाए, ठीक है। दूसरी चीज आपको ये भी बताऊंगा कि जो लोग इंस्टॉल कर रहे होंगे कुछ प्रॉब्लम भी आ रही होगी, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, प्रॉब्लम आनी चाहिए। सॉफ्टवेयर में अगर प्रॉब्लम ना आए तो फिर मज़ा ही क्या है, ठीक है। प्रॉब्लम तो आती ही आती है, ठीक है, दो बार तीन बार चार बार करना पड़ता है। जिसका सॉफ्टवेयर पहले से इंस्टॉल है उसको कैसे अनइंस्टॉल करना है, उसको कैसे अनइंस्टॉल करना है पुराना सॉफ्टवेयर अगर वो सही से नहीं चल रहा है तो कैसे अनइंस्टॉल करना है ये भी डिस्कस करूंगा। बट ये सारी चीज़ें होंगी लास्ट पार्ट में। पहले पार्ट में हम लोग चल रहे हैं autocad को पूरा आपको रिवाइज करवाने के लिए। तो चलिए चलते हैं, पहले autocad की रिवीजन करते हैं फिर आगे चलेंगे, ठीक है। मैक्सिमम चीज़ें आपको autocad के अंदर नहीं मिलेंगी रिवाइज करते टाइम भी। आपके जो भी क्वेश्चन आंसर्स होंगे आप लास्ट पार्ट में आराम से एक एक करके डिस्कस कर सकते हो, ठीक है। कुछ लोग के पास autocad होगा, कुछ के पास नहीं होगा, टेंशन बिल्कुल मत लेना, सब हो जाएगा। देखो अभी कुछ लोग हैं जो बैच कोड नहीं डाले, मैंने बोला था ना, चलो थोड़ा बहुत हेल्प कर देना अगर कोई बीच में ग्रुप में पूछेगा तो। फर्स्ट डे ऐसी प्रॉब्लम आती है, लास्ट में तो कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक है। प्रेजेंटेशन ऑन autocad, सबको पता है कि autocad जो होता है इसका कैड का फुल फॉर्म क्या होता है, autocad का काम क्या होता है, थोड़ा बहुत तो लगभग लगभग सबने सुन रखा होगा। और ये प्रेजेंटेशन हम लोग हर सॉफ्टवेयर के लिए करते रहेंगे, जैसे कि staad.pro का भी प्रेजेंटेशन करेंगे, etabs का भी करेंगे, ठीक है, revit का भी करेंगे। जिसका भी सॉफ्टवेयर स्टार्ट होगा पहले उसके बारे में जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। कल मैं जब क्लास स्टार्ट किया तो सबसे पहले क्या किया, आप सबके बारे में जाना, ठीक है। तो आज जब फर्स्ट क्लास स्टार्ट कर रहे हैं तो पहले autocad के बारे में जानेंगे, फिर चलेंगे आगे। तो autocad के बारे में क्या जानेंगे, एटलीस्ट ये पता चल जाए कि उसके स्क्रीन पर क्या होता है, कौन कौन सी कमांड्स होती हैं, इंपॉर्टेंट कमांड कौन कौन सी होती है, आइसोमेट्रिक ड्राइंग्स कौन कौन सी होती है, थ्री डी मॉडलिंग का क्या करते हैं, मतलब क्या क्या होता है autocad के अंदर, उसकी एक समरी देखेंगे हम लोग। ओके, पहला इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। The word AutoCAD is made of two words. कौन कौन से दो वर्ड हैं? ऑटो एंड कैड। कैड का फुल फॉर्म क्या होता है? Computer aided design, and auto है कंपनी का नाम, ठीक है। तो AutoCAD, AutoCAD is a 2D and 3D modelling software, modelling and drafting software है, ठीक है, modelling and drafting software. It is developed by John Walker. It is developed by John Walker. किसने इसको डेवलप किया? जॉन वॉल्कर ने डेवलप किया इसको।
Autodesk is an USA based company. कहाँ की कंपनी है ये? यूएसए बेस्ड कंपनी है, ठीक है। आप सबको पता होगा यूएसए में कैलिफोर्निया है, तो कैलिफोर्निया एग्जैक्टली इसका लोकेशन है, ठीक है। और किसने इसको इन्वेंट किया? जॉन वॉल्कर ने। अब एकदम आपके दिमाग में सेट होना चाहिए किसने किया भाई, उसने इतना मेहनत किया है, हम लोग एंजॉय कर रहे हैं, जॉब पा रहे हैं इतने ढेर सारे, उस मेहन-, उस बच्चे के मेहनत का थोड़ा बहुत रिजल्ट निकलना चाहिए। तो जॉन वॉल्कर ने किया, यूएसए कैलिफोर्निया में ये सॉफ्टवेयर डेवलप किया, इनकी 20 लोगों की टीम थी, तो उन लोगों ने किया। It is widely use in the industries of the 2D and 3D modelling. In another way we can use the AutoCAD is the designing which perform by help of the computer. Definitely computer से इसको हम लोग करते हैं। autocad कब आया? AutoCAD software was firstly launched by Autodesk company in December 1982। बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो भी डिटेल में कोई चीज को जानना पसंद करता है वो पूछ लेगा आपसे। When AutoCAD is invented, ठीक है, तो AutoCAD is invented in 1982। It comes to India in 1988। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है in India in which year AutoCAD is came, तो 1988, 6 साल जब बड़ा हो गया तब आया यहाँ पर, ठीक है। तो first version of AutoCAD was R one. क्या था? आर वन पहले चल रहा था, फिर आर टू आया, फिर आर थ्री आया, फिर आर फोर आया, फिर ऐसे आता चला गया, और अभी 2001, 2002 ऐसे करके आता है। तो मतलब कि हर, अ, वर्जन्स धीरे धीरे इसके चेंज हुए। आ, मैंने और भी स्टडीज की कि 1982 में इसके अंदर बहुत गलतियां थी, तो 3 बार ये रिवाइज हुआ था ये 1982 में। अभी साल में केवल एक बार रिवाइज करता है ऑटोडेस्क, क्योंकि अभी काफ़ी परफेक्ट सॉफ्टवेयर है। In 2000 Autodesk launch the versions of AutoCAD 2000। उसके पहले R one, R two, R three चलता था, फिर क्या किया AutoCAD 2000। After that 2001, 2002 and now so on. ये हर साल एक साल एडवांस वर्जन लॉन्च कर देता है। This time we have latest version of यहाँ 2018 which is launch by इतना। तो मार्च के महीने में इसका फिक्स रहता है कि आपका नेक्स्ट वर्जन, अभी आप देखोगे 2023 वर्जन लॉन्च हो चुका है autocad का, ठीक है। और जैसे ही मार्च 2023 आएगा तो 2024 वर्जन आ जाएगा। तो हर साल मार्च में एक नेक्स्ट वर्जन ये लॉन्च कर देता है ऑटोडेस्क का, ये रूल है। Latest version is easy to use, overcome the difficulties of old versions. धीरे धीरे क्या करते हैं, जो पुराने वर्जन्स में लोगों का फीडबैक रहता है कि ये चेंज हो जाए तो ये ऐसा रहेगा, ये चेंज हो जाए तो ऐसा रहेगा, उसके अकॉर्डिंग प्लान करके चेंज करते रहते हैं। AutoCAD is the present day scenarios, किस तरीके से इसमें काम कर रहा है, होप ये समझ गए होंगे, आपको पूरी हिस्ट्री याद हो गई होगी। 1982 में ये लाइक इन्वेंटेड किया गया और 1988 में इंडिया आया। R one, R two, R three, R four सब चलता था कब? 2000 के पहले। 2000 के बाद ये वर्जन आने लगे और ये जॉन वॉल्कर इसके इन्वेंटेड हैं और यूएसए कैलिफोर्निया की कंपनी है। कैट का full form computer aided design है। क्लास का काम क्लास में ही याद कर लो, इससे बेटर कुछ नहीं हो सकता है।
ठीक है। अब इसके बाद AutoCAD is the one of the leading and best known computer aided design software being used worldwide. पूरे वर्ल्ड में इसको यूज कर रहे हैं, इतना अच्छा परफॉर्मेंस है इस सॉफ्टवेयर का। It is use in all kind of industry sectors where drafting, modeling, designing, core functions. कहीं पर भी आप बिना autocad के पूरा काम कर ही नहीं सकते हो। इसीलिए मैंने अपने कोर्स, मेरा कोर्स तो स्ट्रक्चर का है, तो मैं क्यों autocad ऐड किया, क्योंकि autocad के बिना स्ट्रक्चर्स का काम भी सही से नहीं कर सकते हो। ठीक है। AutoCAD is widely recommended solutions available to the drafters as it makes drawings and drafting very easy and handy works. बहुत आराम से काम होता है इस पे, फटाफट आप ड्राफ्ट करते हो, फटाफट सही तरीके से ऑफसेट वगैरह कर लेते हो। This is the best thing in AutoCAD. अब जब autocad की आप स्क्रीन को खोलते हो तो कुछ इस तरीके से आपको स्क्रीन दिखा होगा। अब उस स्क्रीन में एक्चुअली में आपको सब कुछ पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? यहाँ पर देखो, आप लिखोगे अपने ड्राइंग का नाम लिखोगे, ठीक है, आप कुछ भी नाम दे सकते हो, जो क्लाइंट का नाम रहेगा वो दिख जाता है। ये इन्फॉर्मेशन सेंटर्स होते हैं जहाँ से आप लॉगिन करके रजिस्टर्ड वर्जन में ऐसा सिस्टम होता है, लॉगिन कर सकते हो इसमें। और भी इसके फीचर्स होते हैं जैसे कि क्लाउडिंग वगैरह, मतलब तुम अपने घर से, कोई और अपने घर से काम कर सकता है, ये सारी चीज़ इसके अंदर है। और यहाँ पर आपका क्विक एक्सेस टूल बार होता है जिसमें फाइल सेव कर लेते हो, प्रिंट कर लेते हो, अंडो और रीडो कर लेते हो, तो ये बेनिफिट होता है। ये होता है आपका एप्लीकेशन मेनू बार, और यही लोगो भी है। एप्लीकेशन मेनू बार के अंदर भी फाइल सेव कर सकते हो, बहुत ढेर सारे ऑप्शंस हैं, कुछ लोगों ने देखा भी होगा, क्लास ओपन करेंगे तो आप आपको दिखाएंगे भी। उसके बाद होता है रिबन पैलेट। क्या होता है ये पूरा का पूरा रिबन पैलेट इसको बोलते हैं। तो रिबन पैलेट के अंदर सारे टूल्स होते हैं, लाइन, पॉलीलाइन, सर्किल, ये सब टूल्स के नाम यहाँ पर कमांड्स होते हैं। आपने सुना होगा ना, AutoCAD command, sorry line command, circle command, fillet command, trim command, सबको यहाँ पर नाम क्या देते हैं, कमांड। और सारी कमांड किस बॉक्स में रहती हैं, रिबन पैलेट में। क्लियर है। ये आपका फाइल टैब है, एक टैब खोल सकते हो, दो टैब, तीन टैब, चार टैब ओपन कर सकते हो। ये होता है आपका क्रॉस हेयर। इसके साइजेस को भी जब ड्राफ्टिंग करते हो अच्छे क्वालिटी का, तो इसके साइजेस को भी इंक्रीज कर देते हो, इसके साइजेस को भी इंक्रीज कर देते हो क्रॉस हेयर साइजेस को। और ये आपका होता है व्यू क्यूब। क्या होता है व्यू क्यूब, जिससे आप ओरिएंटेशन चेंज करते हो। कल को आपको प्रोजेक्ट आ गया जिसका फ्रंट जो है वो वेस्ट में है, तो आप उसको क्या कर सकते हो, इसको रोटेट करके वेस्ट में कर सकते हो। कल को आपको प्रोजेक्ट आ गया जिसका फ्रंट जो है वो ईस्ट में है, तो ईस्ट को तरफ आप रोटेट कर सकते हो प्लान को, जिससे आप वास्तु वगैरह के कॉन्सेप्ट को इजीली समझ पाओ। प्लस थ्री डी में जाओगे तो कल जब autocad थ्री डी पढ़ोगे तो आपको फ्रंट व्यू देखना है तो डेफिनेटली साउथ से देखना पड़ेगा, साइड व्यू ईस्ट से देखना पड़ेगा, तो इसके लिए भी यूज में आता है।
ये आपका ड्राइंग एरिया होता है जहाँ पर आप अपनी कहानी लिखते हो, जो भी कहानी आपको अच्छी लगती है, जिस तरह की ड्राइंग्स अच्छी लगती है लिखोगे, यहाँ पर बनाओगे। कल आपको बना के भी लाना है। कमांड प्रॉम्प्ट ये होता है आपका, यहाँ पर कमांड प्रॉम्प्ट होता है जहाँ पर आप लिख सकते हो डायरेक्ट कमांड कि मुझे लाइन एल इंटर चाहिए, ठीक है। ये आपका होता है यूसीएस आइकॉन। क्या होता है ये? UCS icon. Now question is for you, who knows the what is the full form of UCS? किसको पता है full form of UCS? Do comment, comment करो सभी लोग, यूसीएस का फुल फॉर्म क्या होता है। कुछ लोग बता रहे थे ना कि मैंने autocad सीखा हुआ है, ठीक है। यूसीएस का फुल फॉर्म बताओ भाई, ठीक है। लेआउट टैब्स ये होता है आपका मॉडल लेआउट, उसके बाद layout one, layout two, layout three, इस तरीके से मॉडल लेआउट होते हैं। ओके, नितिन ने बताया है, और लोग बताइए। Okay okay okay, very good, मतलब पता है, गुड। ये आपका क्या होता है, स्टेटस बार होता है, जहां पर लिख के आता है कि एग्जैक्टली आगे आपको क्या करना है। मतलब कि आ, आपको एल कमांड लिया, इंटर किया, तो फिर नेक्स्ट क्या करना है, ये कौन बताता है, वो स्टेटस बार बताता है, ठीक है। तो वो चीज़ आपको यहाँ से देखने को मिल जाती है, करेक्ट है। नाउ नेक्स्ट इज, अभी जो नया वर्जन आ रहा है सिक्सटीन, एटीन, नाइनटीन जो भी आप यूज कर रहे हो, उसमें क्या होता है, उसमें उसमें आपको यहाँ पर कई ढेर सारे नए नए फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि प्रॉपर्टी बॉक्स ये है, जिसके अंदर सारी प्रॉपर्टी की चीज़ें होंगी, प्रॉपर्टी ऑफ द ऑब्जेक्ट, ठीक है। ये आपका होता है कंबाइन ऑब्जेक्ट्स, जिसके अंदर आप ब्लॉक वगैरह कर सकते हो। ये लेयर टूल्स होते हैं, ये होते हैं एनोटेशंस टूल्स, और ये होते हैं मॉडिफाई टूल्स, और ये होते हैं ड्रॉ टूल्स, ठीक है। और ये होता है आपका होम पैनल्स। तो कोई आपसे पूछ लिया ड्रॉ टूल बार्स के दो तीन मुझे और कमांड्स के नाम बताओ, तो आपको ये बताना पड़ेगा। किसी ने पूछ लिया मॉडिफाइड टूल के दो तीन मुझे टूल्स के नाम बताओ, तो आपको ये बताना पड़ेगा। किसी ने पूछ लिया एनोटेशन के मुझे दो तीन टूल्स के नाम बताओ या फिर कमांड्स के नाम बताओ, तो ये बताना पड़ेगा। लेयर्स ये, ब्लॉक्स के बारे में ये, और प्रॉपर्टीज़ के बारे में ये, ठीक है। तो ऐसे आपको पता होना चाहिए, ग्रुपिंग्स के बारे में ये, यूटिलिटीज़ के बारे में ये, क्लिपबोर्ड के बारे में ये, व्यू के बारे में ये। तो एग्जैक्टली आपसे कई बार आप लोगों ने autocad सीख रखा है, बट बिलीव करो जब मैं टेस्ट पेपर में देता हूँ tell me the modify commands, फिर मैं ऑप्शन में डालता हूँ लाइन, सर्किल, ट्रिम और फिलेट, तो अब मैं से मैक्सिमम लोग लाइन कमांड क्लिक करके आते हो, ठीक है। इसलिए आपको याद रखना है कि मॉडिफाई केवल इतनी कमांड्स हैं, मॉडिफाई इतनी कमांड है। नेक्स्ट है आपका draw tool bar. Draw tool bar में क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट्स, क्रिएटिंग ऑब्जेक्ट्स मतलब इसमें कैसे ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट कर सकते हो उसके बारे में आ, आपको यहाँ पर दिया जाए, बताया जाता है। जस्ट अ मिनट, कोई यहाँ पर आ, कर रहे हैं, एक मिनट, देखो मैं कल से सबको बोल रहा हूँ कि बैच रिक्वेस्ट डाल देना, तीन लोगों ने बैच रिक्वेस्ट नहीं डाला। अभी देखो इनको प्रॉब्लम्स हो रही है, अभी क्लास को हम थोड़ी हम स्टॉप करके बैच को प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं ना। कल से मैं कई लोगों को बोला कि याद कर लो, रिमेंबर कराया, सब कुछ कराया, फिर भी देखो लोग टाइम पे नहीं करते हैं तो ये प्रॉब्लम आती है। चलो, तो ये आपका क्रॉस हेयर साइजेस होते हैं, ठीक है, क्रॉस हेयर साइजेस होते हैं। और ये आपका क्या होता है, कमांड लाइन होता है जहां पर आप कमांड्स टाइप करते हो। और ये आपका होता है व्यू क्यूब्स, क्या होता है, व्यू क्यूब्स। तो व्यू टैब में आप यहाँ पर देखोगे मॉडल, लेआउट वन, लेआउट टू, इस तरीके से आप डालते हो। ये टॉगल बटन्स होती हैं, क्या होती हैं, टॉगल बटन्स होती हैं, जिसके अंदर ऑर्थो, डायनेमिक इंसियस आप लोगों ने देखे होंगे, आगे भी आप देखोगे बार बार इसको यूज करते हुए कि कैसे करना है। नेक्स्ट है आपका autocad कमांड्स। क्या है autocad कमांड्स? तो कमांड में क्या क्या हमको जानना चाहिए, तो nearly every sections you perform in AutoCAD is based on command. मतलब हर चीज को आप क्या बोलोगे, कमांड बोलोगे maximum. You can use command to tell AutoCAD the actions you want to perform and AutoCAD responds with command prompt. You can use any of the following star to start command. ठीक है, AutoCAD menus, toolbars, shortcut menus, command line, accelerated key. ठीक है, ये सारे कमांड्स के टूल बार्स होते हैं अलग अलग। यूजफुल कीबोर्ड कमांड्स जो आप अगर याद रखोगे तो आपका काम फास्ट होगा। क्या होगा, आपका काम फास्ट होगा। क्योंकि देखो कुछ लोग क्या करते हैं, ड्राफ्टिंग करने में कुछ लोगों को बहुत टाइम लग जाता है और कुछ लोग बहुत फास्ट ड्राफ्टिंग कर लेते हैं। तो उसका रीज़न है कि अगर आपको पता है कि स्नैप ऑफ करना है, ऑन करना है, एफ थ्री क्लिक कर दिया, ठीक है, ये इंटरव्यू में क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अगर हमको थ्री डी स्नैप्स को ऑन करना है, ऑफ करना है तो एफ फोर किया जाएगा, ठीक है। साइक्लिक थ्रो आइसोमेट्रिक प्लेन अगर करना है तो एफ फाइव किया जाएगा। टॉगल ग्रिड मोड्स अगर हमको ऑन करना है तो एफ फाइव किया, एफ सेवन किया जाएगा। टॉगल ऑर्थो, ऑर्थो तो आप लोगों ने कई बार यूज किया होगा, तो एफ एट यूज करना पड़ेगा। स्नैप मोड ऑन करना पड़ेगा तो एफ नाइन यूज करना पड़ेगा। और टॉगल पोलर मोड से ऑन करना है तो एफ टेन यूज करना पड़ेगा। अगर एस्केप क्लिक किया, एस्केप मतलब होता है बाहर जाना, तो एग्जिट हो जाएंगे आप। क्या हो जाएंगे, एग्जिट हो जाएंगे। Sir we will get the notes right, yes yes you will get, इसका पीडीएफ मिल जाएगा, यस यस सब कुछ ग्रुप में मिल जाएगा, सब आप ही क्या है, यहाँ जो पढ़ाया जाएगा सब ग्रुप में आपको आता जाएगा। Enter key invoke last command use, तो इसको आपको याद कर लेना है।
जो भी क्लास में आपको पढ़ाए जाएंगे वो सारे कंटेंट आपके ग्रुप में आ जाएंगे। ये शॉर्टकट कीज हैं जिसको आपको याद करना है, एक बार में याद नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा करके याद करना। जैसे कि आज आपने याद कर लिया line, polyline, circle, ellipse, hatch, तो इनके क्या है, L enter, P L enter, R C E, R E C enter, circle का सी इंटर, इलिप्स का ई एल इंटर, हैच का ई इंटर। तो मतलब कि इस तरीके से शॉर्टकट कमांड्स वो सबके हैं शॉर्टकट कमांड्स, तो आपको शॉर्टकट कमांड्स को याद कर लेना है। तो शॉर्टकट कमांड्स को जब याद कर लेंगे तो आपकी जो ड्राफ्टिंग की स्पीड है वो ऐसी हो जाएगी कि आप एक हाथ आपका कीबोर्ड पे होगा और एक हाथ माउस पे होगा, फटाफट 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 आप ड्राफ्ट करते चले जाओगे। ये होगा, थोड़ा दिन वेट करो, आपको मैं दिखाऊंगा कितना फास्ट आप करते हो। इसके बाद होती है सम इंपॉर्टेंट कमांड्स, ठीक है। डेफिनेटली इसके अंदर बहुत ढेर सारी इंपॉर्टेंट कमांड्स हैं, बट कुछ जो बार बार यूज में आने वाली हैं, जो आज आपको ड्राइंग देने वाला हूँ पन बनाने के लिए, उसमें यूज में आने वाली है, ऐसी कौन कौन सी कमांड्स है। तो पहली कमांड्स है सर्किल कमांड। क्या है? Circle command. तो मैंने तो आपको पूरा स्टेप वाइज दे रखा है कैसे ड्रॉ करेंगे सर्किल को। सर्किल कमांड इंटर, सर्किल लेके इंटर कर दिया। उसके अंदर सर्किल के अंदर भी आएगा three point circle, two point circle, ten ten radius circle. तो उसमें से कोई भी आप ले सकते हो। सेंटर रेडियस, और वहां पे जाके आप जस्ट उसको डायमीटर या रेडियस डाल दोगे, ऑटोमेटिक सर्किल बन के आ जाएगा। बड़ा आसान है, ठीक है, सर्किल बनाना। इसके बाद लाइन कमांड, ठीक है, लाइन कमांड्स, लाइन कमांड को कैसे यूज कर देंगे, लाइन इंटर, ठीक है, पिक पॉइंट्स, तो pick a point using the mouse, two point, pick a point using the mouse and two point press enter the commands. Just click करना है, first point, second point, third point, fourth point, fifth point, अपने आप क्या होता जाएगा, ड्रॉ होता जाएगा पूरा का पूरा ये। नेक्स्ट है आपका आर्क, ठीक है, क्या है आर्क। आर्क में भी ग्यारह टाइप्स के आर्क हैं टोटल, बट जनरली करना क्या होता है, जिस आर्क कमांड को लेना होता है, first point, second point, third point करके जिस आर्क को ड्रॉ कर देते हैं, ठीक है। सेम चैम्फर होता है। अब चैम्फर जब आप पढ़ोगे, अभी ये क्लास का, आज क्लास का वन क्लास टू जब वॉच करोगे तो आपको खुद ही आइडिया लग जाएगा, अच्छा ऐसे करना है। तो चैम्फर में क्या होता है, चैम्फर मतलब इस तरीके का शेप, जैसे आपके लैपटॉप आप लोग यूज कर रहे होंगे तो लैपटॉप में क्या होता है, कॉर्नर ऐसे एज होता है ना, ऐसे, तो ऐसे अब शेप रहेगा तो क्या हो जाएगा, वो होता है, ये होता है चैम्फर कमांड। और इसी में अगर आपके मोबाइल जैसा शेप हो जाएगा राउंड, ठीक है, तो वो हो जाएगा फिलेट कमांड। आगे आप पढ़ोगे फिलेट कमांड भी, यह फिलेट कमांड जो कि एज कॉर्नर देता है, एज मतलब कर्व कॉर्नर दे देता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपकी कॉपी कमांड, सबको पता ही होगा कॉपी पेस्ट, ठीक है, तो वही कॉपी कमांड यहाँ पर होती है। तो कॉपी कमांड ये है। इसके बाद आपका आता है मिरर कमांड। क्या आता है, मिरर कमांड। मिरर कमांड का काम क्या होता है, जस्ट जैसा है ऑब्जेक्ट वैसा ही दूसरा ऑब्जेक्ट बना देना, जस्ट जैसा है ऑब्जेक्ट वैसा ही दूसरा ऑब्जेक्ट बना देना।
अरे यार इन लोग को पता नहीं है कैसे होता है, मैं क्या बताऊं अभी। देखो आप लोग भी याद रखना कि आपको इंस्ट्रक्शंस जैसे आप लोगों ने आज जैसे मैंने इंस्ट्रक्शन दिया आप लोगों ने फटाफट स्टेप कर लिया, ठीक है, तो आपका काम हो गया सही तरीके से। अब कुछ लोगों ने सोचा चलो ठीक है कल देखेंगे, अब प्रॉब्लम हो जाती है जब आप इमीडिएट एक्शन नहीं लेते हो तो आपको प्रॉब्लम्स हो जाती है, ठीक है। उनकी गलती नहीं है बट उन्होंने इमीडिएट एक्शन नहीं लिया, ये उनकी गलती हो गई। स्केल, स्केल कमांड का काम क्या होता है, इनलार्ज और रिड्यूस द सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, मतलब छोटा करना ऑब्जेक्ट को, बड़ा करना ऑब्जेक्ट को, तो उसको क्या बोलते हैं, वो उसको बोलते हैं स्केल कमांड करना। मिरर मतलब क्या हो गया, शीशे में अपने आप को देखे ही होगे, ठीक है, सुबह नहाते हो, नहाने के बाद अपना क्या बोलते हैं कंघी उंगी करते हो तो लगता है ना कि मैं कितना अच्छा लग रहा हूँ, कितना बुरा लग रहा हूँ, तो वो क्या करते हो मिरर में देखते हो तो आपका ही सेम कॉपी अंदर कुछ बन जाता है, वो मिरर कमांड है। सेम ऐसे यहाँ पर भी है, और स्केल कमांड भी सेम। आप धीरे धीरे आपकी हाइट बढ़ रही है तो क्या हो रहा है, स्केल कमांड यूज हो रहा है। एरे मतलब होता है मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को ऐड करना। एरे मतलब होता है मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स को ऐड करना। उसमें भी तीन टाइप्स के एरे आपको autocad के अंदर मिलेंगे। एक होता है पाथ एरे, जो कि ये है पाथ, जैसे रेलिंग वगैरह लगाना हुआ तो पाथ एरे यूज करते हो। एक होता है रेक्टेंगुलर एरे, तो जिसमें रो में और कॉलम में आपको सेम ऑब्जेक्ट्स डाल सकते हो, तो इसको बोलते हैं रो और कॉलम्स, ठीक है। इसके बाद होता है आपका पोलर एरे। क्या होता है, पोलर एरे। पोलर एरे में क्या होता है कि जस्ट क्लिक करना, क्लिक करने के बाद इसको चारों तरफ से रोटेट कर देना, इसको क्या बोलते हैं, पोलर एरे बोलते हैं। तो आपने बोला सर मेरे को रिकॉल तो हो गया, बस मैं आपको कुछ कर नहीं रहा हूँ, जिसने थोड़ा बहुत पढ़ा है रिकॉल कर रहा हूँ कि क्या क्या कमांड्स होती हैं, ठीक है। एक्सटेंड, एक्सटेंड मतलब होता है बाउंड्री कमांड, यहाँ से लेके यहाँ तक पहुंचाना है तो क्या करोगे, बाउंड्री, ठीक है, हो जाएगा। एक्सटेंड जस्ट क्लिक करोगे फट से पहुंच जाएगा, देखिए पहुंच गया यहाँ पे। ज्वाइन मतलब होता है, ज्वाइन मतलब एक दूसरे ऑब्जेक्ट को ज्वाइन करना, जे दोनों को सेलेक्ट करो, सेलेक्ट करके जे इंटर करोगे तो ज्वाइन हो जाता है, मतलब मिल जाता है दोनों। इसके बाद होता है आपका ट्रिम कमांड। ट्रिम मतलब होता है कट कर देना। जैसे कि आपने कोई यहाँ पर ओपनिंग निकाली तो ओपनिंग के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर इस स्पेस को कट कर देना है, तो उसके लिए ट्रिम कमांड को यूज करते हैं। ट्रिम होता है ना, कैंची जैसे यूज करते हो तो कैंची से क्या करते हो, अपने हेयर्स को कट कर देते हो। वैसे ट्रिम कमांड क्या होता है, ट्रिम से कट कर सकते हो जिस भी एरिया को आपको ट्रिम करना है। ऐसे ही एक कमांड होता है ऑफसेट। ऑफसेट मतलब होता है उसी सेम ऑब्जेक्ट को सेम डायमेंशन पे, जैसे सपोज आपने ये लाइन लिया, अब इस लाइन की थिकनेस होगी नाइन इंचेस, तो जस्ट सेलेक्ट ऑफसेट करो नाइन इंचेस, तो नाइन इंचेस पे सेम लाइन बन जाएगी। मतलब दो बार बनाने की नीड नहीं पड़ेगी, तो आपको बस एक बार करना है ऑफसेट, अपने आप ये बन के आ जाएगा। एक बार किया और ये बन के आ गया। तो इसको बोलते हैं ऑफसेट कमांड। इसके बाद होता है हैचिंग। क्या होता है हैचिंग? हैचिंग मतलब कि यहाँ पर आपके अलग अलग ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिससे आपको रिप्रेजेंटेशन करना आसान हो जाता है, ठीक है। जैसे कि अगर आपको कोई चीज़ ड्रॉ किया, ठीक है, और ड्रॉ करने के बाद उसको दिखा दिया कि एग्जैक्टली कुछ ऐसा दिखेगा, तो उससे ना आइडिया ज़्यादा लग जाता है कि अच्छा ऐसा कुछ दिखने वाला है ये, ठीक है। उसको बोलते हैं हैचिंग। क्या बोलते हैं इसको? हैचिंग। अब जैसे कि मान लो कि आपने कोई वॉल है उस पर ब्रिक लगाया हुआ है, तो ब्रिक के लिए अगर आपने ये हैच यूज कर दिया तो देखते ही उसको पढ़ना आसान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पढ़ना आसान हो जाएगा। अच्छा ये ब्रिक है, क्या आसान हो जाएगा? अच्छा ये ब्रिक है। सैंड लगा दिया आपने, अच्छा ये सैंड एरिया है, यहाँ पर सैंड फिलिंग हुई है, ठीक है। तो ऐसे ना आपको आइडिया लग जाता है हैचिंग से क्या कहाँ बना है। इसके वैसे तो तीन टाइप्स हैं, आगे आप पढ़ोगे। हैच में एक हैच है, एक ग्रेडियंट है और एक पैटर्न है, ठीक है। तो ये सब पैटर्न का गेम है। इसके अलावा हैचिंग होती है, ये यहाँ पे अलग अलग तरीके कलर्स वगैरह भी दे सकते हो। तो आगे हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे पढ़ेंगे। अभी जस्ट याद रखो कि हैचिंग मतलब होता है ऑब्जेक्ट्स में कुछ फिलिंग कर देना जिससे कि रिप्रेजेंटेशन उसका स्ट्रांग हो जाए। कभी भी ड्राइंग बनाओ, अच्छी ड्राइंग वही है कि जो खुद से बोले कि एग्जैक्टली मैं हूं क्या, वही एक अच्छी ड्राइंग्स होती है। ग्रेडियंट, ग्रेडियंट क्या होता है? ग्रेडियंट मतलब होता है दो कलर को ब्लाइंड कर देना, दो कलर को ब्लाइंड कर देना, उसको बोलते हैं ग्रेडियंट। देखो ये दोनों कलर को ब्लाइंड कर दिया, इसको ब्लाइंड कर दिया, इसको ब्लाइंड कर दिया। अब बोलोगे सर इसको कहाँ यूज करते हैं? जो आपकी एलिवेशन में जो विंडोज वगैरह दिखाते हो, क्या विंडो या फिर डोर कांच का लगाया हुआ है, तो कांच एरिया जहां पर भी लगाते हो वहां पर ग्रेडियंट्स यूज करते हो तो बहुत अच्छे से विजुलाइज हो पाता है कि एग्जैक्टली क्या बना हुआ है। तो इसके लिए हैच का ही दूसरा भाई है ग्रेडियंट। इसके बाद आता है आइसोमेट्रिक व्यू। पहले आप यहाँ तक पढ़ोगे, यहाँ तक पढ़ने के बाद फिर आइसोमेट्रिक व्यू आएगा। तो इसको भी मैं जस्ट थोड़ा सा गो थ्रू हो जाता हूँ, पढ़ाऊंगा अलग से, टेंशन मत लेना कि सर खत्म हो गया क्या ये autocad, नहीं, ये जस्ट इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ आपको। आइसोमेट्रिक व्यू मतलब होता है कि आइसोमेट्रिक का डेफिनेशन होता है it's look like a three D but it's not a three D. Three D जैसा दिखेगा बट थ्री डी नहीं रहता है। तो इसको करने के लिए क्या करने पड़ता है, आपको स्नैप सेटिंग में जाना पड़ता है। वहां पर सेटिंग जैसे क्लिक करोगे तो जैसे नॉर्मल टाइम पर ये रेक्टेंगुलर स्नैप हुआ रहता है, जैसे ही आप यहाँ पर आइसोमेट्रिक स्नैप्स करोगे और ओके करोगे तो तुरंत ही क्या हो जाएगा, आपका जो स्पैन है वो ऐसा कन्वर्ट हो जाएगा इस तरीके से।
ये देखो जैसे लग रहा है जैसे थ्री है ना, बट ये थ्री नहीं है, ये आइसोमेट्रिक है, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको? आइसोमेट्रिक। टेस्ट वगैरह में जब भी अब इंटरव्यू का टेस्ट वगैरह होता है तो कैड टेस्ट में जनरली ये, यही ड्राइंग देते हैं, क्योंकि ये ड्राइंग्स देखने के बाद लोगों का कंफ्यूजन एकदम हाई लेवल पर चला जाता है। लोग सोचते हैं यार ये तो थ्री बना हुआ है, आपको भी शायद थ्री ही लग रहा होगा, बट ये थ्री नहीं है, ये ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग है, ठीक है। क्या है ये? ऑर्थोग्राफिक ड्राइंग है जो कि आइसोमेट्रिक से बनता है। मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया हुआ है, आपको ज़्यादा हेडेक नहीं लेना पड़ेगा। लेफ्ट, टॉप, राइट, तीन डायरेक्शंस में चलता है आइसोमेट्रिक, लेफ्ट में, टॉप में और राइट में। आगे एक्सप्लेन भी करूंगा इसके बारे में। ये देखो ऐसा लग रहा है जैसे थ्री डी है, ऐसा लग रहा है थ्री डी है, थ्री डी है, थ्री डी है, बट ये कोई भी थ्री डी नहीं है। ये सब क्या है? आइसोमेट्रिक ड्राइंग है जो कि looks like a three D but it's not a three D, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंटरव्यू में पूछा जाता है, लोगों को लगता है ये तो थ्री डी से बना हुआ है, कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसलिए गलत करते हैं, और इंटरव्यूअर यही तो देखना चाहता है कि आप गलत करो। इसके बाद एक्चुअल थ्री डी यहाँ पर है, ठीक है, एक्चुअल थ्री डी यहाँ पर है। तो हम लोग जब पहले नॉर्मल autocad पढ़ेंगे, फिर आइसोमेट्रिक पढ़ेंगे, फिर थ्री डी पढ़ेंगे। तो थ्री डी में क्या पढ़ेंगे? वायर फ्रेम ये है, ऐसे सॉलिड कोई चीज़ बनाना है, सरफेस बनाना है, मेशिंग्स करना है, तो इसको हम इस तरीके से बनाते हैं। सम थ्री डी ऑब्जेक्ट्स, ठीक है। थ्री डी ऑब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं यहाँ पर? जैसे बॉक्स है, सिलेंडर है, कोन है, स्फीयर है, पिरामिड है, वेज है, टोरस है। ये अलग अलग एलिमेंट्स से आपको जहाँ पर जैसा शेप चाहिए, जैसे आपको बॉल बनाना है तो स्फीयर यूज कर लो, बेड बनाना है तो बॉक्स यूज कर लो, ठीक है। कोई पानी की टंकी बनानी है तो सिलेंडर यूज कर लो। जहाँ पर जैसी रिक्वायरमेंट होती है वैसा हम लोग यहाँ से टूल्स को यूज करते हैं। autocad थ्री डी भी हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद उसमें कुछ कमांड्स होती है, जैसे एक्सट्रूजन। एक्सट्रूजन कमांड का काम होता है कोई भी ऑब्जेक्ट को थ्री डी में कन्वर्ट कर देना, लाइन को थ्री डी में कर दिया, बॉक्स को थ्री डी में कर दिया, तो उसको बोलते हैं एक्सट्रूजन कमांड, ठीक है, एक्सट्रूड बोलते हैं। तो एक्सट्रूजन कमांड का फायदा एक होता है कि अगर ये क्लोज है, ठीक, क्लोज मतलब कि जैसे कि एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, चार पार्ट, चारों रेक्टेंगल एक है, इसको एक्सट्रूजन करोगे तो ये सॉलिड ऑब्जेक्ट बनाएगा। अगर चारों खुले हुए हैं, जैसे ये खुला हुआ है, तो ये सिंपल ऑब्जेक्ट बनाएगा, हॉलो। तो इसी से काम हो सकता है हॉलो का भी, और इसी से काम हो सकता है सॉलिड का भी। ये हम आगे थ्री डी में देखेंगे। इसके बाद होता है लॉफ्ट कमांड। लॉफ्ट मतलब होता है चिमनी। तो ऐसा कोई रेफरेंस, ऐसा कोई लॉफ्ट बनाना है तो बड़े आराम से इसे बना सकते हो, इसके अलग अलग शेप्स बना सकते हो, ऐसे ऐसे। मोर अबाउट लॉफ्ट, ठीक है, ऐसे भी लॉफ्ट बना सकते हो। लॉफ्ट के ऊपर जब बन जाए ना, उस पर क्लिक करोगे एक एरो आएगा, एरो से ऐसा शेप, ऐसा शेप, ऐसा शेप आप दे सकते हो, ठीक है। ऐसा ऐसा शेप्स क्रिएट हो जाती हैं।
इसके बाद होता है रिवॉल्व। क्या होता है? रिवॉल्व। रिवॉल्व मतलब होता है किसी भी चीज़ को 360 पर रोटेट कर देना। आपको अगर ये बॉटल बनाना है तो इसका एक फ्रेम बना लीजिए बॉटल का, कुछ ऐसा ही रहेगा बॉटल ऐसा, फिर इसको 360 पर रोटेट कर दीजिए, ऑटोमेटिक ऐसा बॉक्स बन जाएगा बॉटल। तो ये रिवॉल्व कमांड्स होता है। बहुत सी चीज़ें रिवॉल्व कमांड से आप बना सकते हो। तो एक एग्जांपल, आपको रेलिंग बनाना है तो रेलिंग की एक, एक फ्रेम का डिजाइन कर दीजिए कॉर्नर का, फिर इसको रिवॉल्व कर दीजिए, प्रॉपर बेस्ट क्वालिटी की रेलिंग्स बन जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर स्वीप। क्या है? स्वीप। स्वीप मतलब होता है क्रिएट अ थ्री डी सॉलिड और three D surface by sweeping the two D objects and sub objects along to the open close. मतलब कि पाथ को फॉलो करता है। मान लो आपको वायरिंग वाली पाइप बनानी है तो आप स्वीप कमांड से यूज कर सकते हो। आपको रिंग्स बनानी है तो स्वीप कमांड से बना सकते हो। तो ये काम होता है स्वीप का। इसके बाद होता है प्रेस पुल कमांड। क्या होता है press pull command? Press pull मतलब होता है मटेरियल को एड्स करना, मटेरियल को रिमूव करना। तो press pull can extend in the Z directions और be set to a taper और follow path. You can extrude an open और close object to the create 3D surface और सॉलिड। तो वहां पर हम क्या कर सकते हो, इसको प्रेस पुल कमांड से इसको बना सकते हो। Some commands use in AutoCAD 3D। आगे जब 3D पढ़ोगे तो उसमें जो इंपॉर्टेंट कमांड आती है, 3D मूव है, 3D रोटेट है, 3D स्केल है, subtract, union, intersect, slice, mirror, polysolid, ये सब कमांड्स आपको देखने को मिलेंगी बहुत ही डिटेल लेवल पे। जस्ट हमने रिवाइज करवा दिया आपको autocad, एक बार हाईलाइट करवा दिया। एडवांटेज क्या है autocad को यूज करने का? आप सोच सकते हो ना कि autocad ही सर क्यों, क्या दूसरे कोई ड्राफ्टिंग के सॉफ्टवेयर नहीं है? हैं, इंटरकैड है और भी बहुत से सॉफ्टवेयर हैं, revit में भी कर सकते हो ड्राफ्टिंग, बट इसका काम क्या अच्छा है। AutoCAD enhance the productivity and quality of designs. एकदम एक एक चीज बारीकी से आप इसमें अच्छे से कर सकते हो। Drawings get prepared in relatively shorter duration, fast बनता है, इससे ज्यादा फास्ट किसी सॉफ्टवेयर में आप ड्राइंग नहीं बना सकते। आप पेंट में भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन पेंट में बनाने में बहुत टाइम लग जाएगा। Reduce the man power requirements, क्या मैन पावर्स की कम रिक्वायरमेंट होती है इसके अंदर। AutoCAD software is a cost effective and highly affordable. इसकी जो प्राइस है एज पर मार्केट स्टैंडर्ड काफी कम है, ठीक है। Design can be draw with greater accuracy, इसके अंदर एक्यूरेसी की क्वालिटी ज्यादा है। Facilities easy modification and revision of drawings, जल्दी से आप मॉडिफाई कर सकते हो, रिवीजन कर सकते हो ड्राइंग को। रिवीजन मतलब एक ड्राइंग कभी भी एक बार में फाइनल नहीं होती है। आज आपने बना दिया तो उसको बनाने के बाद जब आपका कंप्लीट हो जाता है वो ड्राइंग्स, तो फिर उसको फिर से चेक कराने भेजना पड़ता है, फिर चेक होके फिर से वापस आते हैं, ठीक है। तो वापस जब आता है तो उस टाइम पे आपको आ, रिवाइज होता है ड्राइंग्स, जब ड्राइंग रिवाइज होता है तो फिर उसमें फिर चेंजिंग्स आती है, तो एक बार एक ड्राइंग को चार से पांच बार रिवाइज करना पड़ता है, एक ड्राइंग को चार से पांच बार रिवाइज करना पड़ता है, ये इसका होता है। अब क्वेरीज, एक बार मैं फिर से शॉर्ट में इसको फिर से आपको गो थ्रू करवा देता हूं, जिससे एकदम से दिमाग में रट जाए, ठीक है। देखो मेरा काम क्या है, आपको एक बार जस्ट गो थ्रू करवा देना है इसको। आप सबको पता है कैड का फुल फॉर्म क्या है, कंप्यूटर एडेड डिजाइन। में पूछने वाला हूं इसके बाद, तो इसलिए याद करते रहना। ऑटो मतलब होता है कंपनी का जो नाम है उसको autocad बोलते हैं। इसको डेवलप किसने किया, जॉन वॉल्कर ने, यूएसए कैलिफोर्निया में, राइट। टू डी और थ्री डी दोनों काम इसके अंदर करते हैं हम लोग। इन्वेंट कब किया गया, 1982 में बनाया, लाइक इसको इंडिया में कब लॉन्च किया गया, 1988 में। और 2000 सन 2000 के पहले इसका जो वर्जन आता था R one, R two, R three, R four करके आता था। 2000 के बाद 2001, 2002 आने लगा। autocad का हर एक मार्च के मंथ में नया वर्जन लॉन्च हो जाता है, मतलब एक साल आगे का वर्जन लॉन्च हो जाता है। AutoCAD is one of the leading and best computer software, सबको पता चल गया है यहाँ पे अभी। ड्राफ्टिंग में सबसे ज़्यादा इंडस्ट्री में यूज करने वाला कोई सॉफ्टवेयर है तो autocad है। पूरे ऑल ओवर वर्ल्ड में अगर कहीं पर भी आप जाओगे, अगर autocad आता है तो आपको जॉब लग जाएगी, क्योंकि पूरे वर्ल्ड में ये सॉफ्टवेयर फेमस है, ठीक है। इस सॉफ्टवेयर का ये ड्राइंग एरिया होता है, ये आपका इंफॉर्मेशन सिस्टम, ड्राइंग नेम, ये मेन है रिबन पैलेट, याद रखना, और ये आपकी फाइल टैब्स हैं अलग अलग। फिर मॉडिफाइड टूल बार्स ये हैं, नोटेशन ये है, लेयर्स ये हैं, ब्लॉक ये हैं, प्रॉपर्टी बॉक्स ये हैं, ड्रॉ टूल बार्स आपके ये हैं। तो ये सब के सब अलग अलग यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। फाइल टैब ये है अलग अलग, ये टॉगल बटन है आपकी। autocad कमांड, ठीक है, autocad के कमांड्स मतलब इसके अंदर हर एक वर्क जो भी वर्क करोगे उसको कमांड का नाम देते हो आप। और इसके बाद आपकी कुछ यूजफुल कमांड्स है, जैसे कि एफ थ्री स्नैप के लिए, F four three D snap के लिए, एफ फाइव है, एफ सेवन है। तो आपको सारी शॉर्टकट कीज ये वाली तो आज ही याद कर लेना, दूसरी वाली शॉर्टकट कीज थोड़े थोड़े करके जैसे जैसे कमांड्स यूज करोगे याद होता चला जाएगा। इसके बाद सर्किल कमांड्स, क्या सर्किल कमांड्स, तो सर्किल कमांड्स कुछ इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हो, लाइन कमांड को कुछ इस तरीके से आप ड्रॉ कर सकते हो, आर कमांड को ड्रॉ करना मैंने आपको बताया, चैम्फर बताया, चैम्फर क्या होता है। फिर फिलेट कमांड देखा हम लोगों ने, कॉपी कमांड देखा, मिरर कमांड देखा, स्केल कमांड देखा। स्केल से क्या करते हैं, छोटा और बड़ा कर देते हो ऑब्जेक्ट को। एरे से मल्टीपल ऑब्जेक्ट बना सकते हो, एक पाथ पर, एक रेक्टेंगुलर शेप में, एक पोलर शेप में, मतलब राउंड शेप में। एक्सटेंडेड कमांड से किसी भी चीज़ को एक्सटेंड कर सकते हो, आगे कर सकते हो अगर कोई बाउंड्री है तो। ज्वाइन कर सकते हो एक दूसरे को, ये देखा हम लोगों ने। ट्रिम से कट कर सकते हो, यहाँ पर अगर डोर है, डोर कट करना है तो डोर को कट कर सकते हो। ऑफसेट मतलब होता है कि सेम ऑब्जेक्ट को सेम डायमेंशन पे एक डिस्टेंस पे आप पर्टिकुलर कॉपी पेस्ट कर सकते हो। जैसे कि ये वॉल है तो आपके वॉल को जस्ट नाइन इंचेस पर करना है तो नाइन इंचेस पर कर देना। हैचिंग, हैचिंग मतलब होता है कि आ, क्या बोलते हैं, आप किसी भी चीज़ का प्रेजेंटेशन तैयार कर देना। जैसे कि मैंने autocad को स्टार्ट किया तो मैंने autocad का लोगो लगा दिया ना, तो क्या हुआ, हैच कर दिया। तो आपको बताने की जरूरत मुझे नहीं पड़ी कि मैं autocad के बारे में पढ़ा रहा हूँ, आपको समझ में आ रहा है इन सब डायग्राम्स को देख के कि autocad ही चल रहा है, ठीक है। तो ये बेनिफिट्स होते हैं इसके। ग्रेडियंट्स, ग्रेडियंट मतलब होता है कलर, ठीक है, क्या कलर्स लाइक कांच वगैरह के एरियाज में। आइसोमेट्रिक मतलब होता है look like a three D but it's not a three D. और इसको ऑन करने का मेथड ये है, आप देख लो आपके टूल्स ऐसे बने हुए हैं। ये लेक्चर सिक्स लेक्चर सेवन में हम लोग पहुंचेंगे तब ये देखेंगे हम लोग। इसके बाद ये सारे के सारे प्लेन्स हैं आपके, और ये कुछ इस तरीके से प्रेजेंट होंगे आपके सारे प्लेन, ठीक है। फिर थ्री डी मॉडलिंग की कुछ कमांड्स होती हैं जिनको आपको ये देखना है। फिर इसके बाद बॉक्सेस कमांड्स होती हैं, ठीक है, जो कि आप ये कमांड्स जनरली यूज करोगे अभी जब थ्री डी पढ़ोगे। एक्सट्रूजन कमांड्स होती है, लॉफ्ट कमांड, लॉफ्ट के बाद आपका स्वीप पढ़ोगे, रिवॉल्व पढ़ोगे। रिवॉल्व मतलब क्या होता है, थ्री सिक्सटी पर रोटेट करना। स्वीप मतलब पाइप जैसा कुछ बनाना, ट्यूब जैसा कुछ बनाना। प्रेसपुल मतलब मटेरियल ऐड करना वॉल वगैरह तैयार करने के लिए। बाकी ये कमांड्स भी आप आगे गो थ्रू होगे। उसके बाद आपकी कुछ एडवांटेज आपने पढ़े कि भाई क्वालिटी डिजाइन हो सकती है इसके अंदर, जल्दी काम हो सकता है, मैन पावर कम लगती है, कॉस्ट भी ज़्यादा नहीं है autocad की, और ग्रेटर एक्यूरेसीज रहती है, facilities easy modifications revision of the drawings, जल्दी जल्दी आप रिवाइज कर सकते हो। ये रहा एक autocad का जस्ट शॉर्ट रिवीजन, ठीक है। अभी खत्म नहीं हुआ क्योंकि आपने ऑलरेडी थोड़ा बहुत तो सीखा हुआ था, तो मैंने सोचा उसको एक बार पहले ब्रशअप कर देता हूँ, फिर आगे चलेंगे तो मजा आएगा। तो आप बोलोगे सर चलिए तो हो जाएगा। अब हमें आपको कुछ क्वेश्चंस होंगे इसको रिलेटेड, फिर उसके बाद आगे चलेंगे, टास्क आपको देंगे कि टास्क क्या करना है, ठीक है। यहाँ तक मैं कुछ क्वेश्चन से पूछ लो कि सर मुझे ये नहीं समझा, ठीक है। डेफिनेटली थोड़ा सा बीच में मैसेज, क्यों मैसेज ना बहुत, मैं जब टीचिंग करता हूँ बहुत कंसंट्रेट रहता हूँ, तो मुझे बीच में कोई डिस्टर्बेंस अच्छा ही नहीं लगता है, क्योंकि मुझे ये काम से बहुत ज़्यादा प्यार है, तो इसलिए मतलब हो जाता है। बट ठीक है, आज फर्स्ट डे था, थोड़ा बहुत मैनेज हो जाता है। किसी को यहाँ तक में कुछ डाउट है तो पूछो पहले कि यस सर मुझे यहाँ तक में डाउट आया। होप सो कि डाउट ज़्यादा नहीं आएगा क्योंकि अभी आपने सिर्फ देखा हुआ है। ओके, उसके लिए आपको यहाँ पर थंब ऑन करना पड़ेगा। देखो वहाँ पर थंब रेज करने का ऑप्शन है, जैसे वहाँ से क्लिक करोगे तो हमारे पास नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो हम यहाँ से ऑन कर सकते हैं। नीतीश कुमार पटेल ने जैसे कि अपना थंब ऑन किया हुआ है, तो हम उनको ऑन करने जा रहे हैं, तो अभी देखिए बोलेंगे ये, हाँ नीतीश,
हाँ सर, मैं कह रहा था कि इसमें जो थ्री डी मॉडलिंग आप कह रहे हैं तो उसके लिए तो ऑटोडेस्क वो ठीक रहेगा ना?
और revit ठीक रहेगा ऐसा बोलो।
मतलब हम तो 3ds max use करते हैं सर दो हज़ार इक्कीस।
हाँ अरे बहुत अच्छा है, 3ds max के आगे तो कोई सॉफ्टवेयर है ही नहीं, लेकिन इसके अंदर भी थ्री डी है ना, तो जानना चाहिए ना हमको इसके अंदर जो थ्री डी है उसका क्या काम है। गॉट it?
सर इसका मैंने थ्री डी देखा तो इतना बेस्ट रेंडर नहीं आता जितना मैक्स का आता है।
नहीं, ये इसकी थ्री डी जो होती है एकदम बेसिक लेवल की है। एक्चुअली जो फेमस है ये, ये टू डी के लिए फेमस सॉफ्टवेयर है, ठीक है।
हाँ सर वही तो।
तो ये टू डी, क्योंकि टू डी के लिए इससे अच्छा कोई टू डी करके दिखाता है बताओ?
नहीं इससे अच्छा तो कोई टू डी नहीं है।
कोई टू डी नहीं है। ये जितनी अच्छी डिटेलिंग ये कर देता है आज तक कोई सॉफ्टवेयर में मैंने देखा ही नहीं। तो इसका अलग लेवल है टू डी में। थ्री डी के लिए ऑफकोर्स इसने फिर revit को लॉन्च किया ऑटोडेस्क ने, और उसके बाद 3ds max क्यों लॉन्च किया, सब तो उसी का है ना, ठीक है।
हम्म सर।
अब आप मेरे क्वेश्चन का आंसर दो कि autocad को किसने इन्वेंट किया?
अ, जॉन वाकर वालकर।
चलो वॉलकर, गुड, चलेगा। हाँ जी सुभाषिस, और कुछ क्वेश्चन पूछना पूछ लो पटेल जी। ओके ठीक है, आशीष तुम अपना माइक ऑन किया, फटाफट बोल दो। और सर इंडस्ट्री में, आशीष तुम्हारी आवाज आ रही, बोलो। सर इंडस्ट्री में autocad थ्री डी यूज नहीं होता। autocad थ्री डी बहुत रेयर यूज होता है उन्हीं कंपनियों में जिन कंपनियों के पास autocad टू, सुभाषिस तुम्हारी आवाज नहीं आ रही है, ठीक है। तो आ, जो क्या बोलते हैं, जैसे कि तुम वहां पर बहुत कम इंडस्ट्रीज में इस सॉफ्टवेयर को यूज करते हैं फॉर थ्री डी। कुछ कंपनियों में जिनके पास सॉफ्टवेयर्स नहीं होते हैं दूसरे, ठीक है, क्योंकि कंपनी में सॉफ्टवेयर क्रैक नहीं यूज कर सकते ना, वहां पर पेड वर्जन होते हैं। तो जिस कंपनी का बजट कम है वो एक ही सॉफ्टवेयर प्रीफर करेंगी, तो कहते हैं कि autocad पे ही कर दो थ्री डी भी, ठीक है, हम धीरे धीरे पैसे कमाएंगे तो और सॉफ्टवेयर लेंगे तो दूसरे सॉफ्टवेयर पर शिफ्ट कर लेंगे। ऐसी कंपनियों में आपको थ्री डी पे करना पड़ता है, ठीक है। सुभाषिस दास, आपने माइक ऑन किया है, आप बोल नहीं रहे हैं। और किसी को कुछ यहाँ तक में डाउट है? अगर नहीं है तो हम आगे चल रहे हैं आपको कुछ टास्क देने के लिए। कल आपको वो टास्क क्लास के पहले सबमिट करना है और सबमिट करते समय आपको अपना टैगलाइन लिखना है। टैगलाइन मतलब सब्जेक्ट लाइन लिखना है। क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। आपका टास्क बहुत सिंपल है, ठीक है। आपको ऑल इन वन पे जाना है, जो ऑल इन वन आपने देखा होगा गूगल ऐप पर, तो उस पर, सॉरी प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे ऑल इन वन जो देखा हुआ उसमें लेक्चर नंबर वन और लेक्चर नंबर टू आपका वहां से जस्ट क्लिक करना है। लेक्चर वन वॉच करना है और लेक्चर टू वॉच करना है। लेक्चर वन क्यों बोला? क्योंकि वन में बहुत नॉर्मल चीजें बताई हुई है, ठीक है, क्योंकि फर्स्ट डे में बहुत नॉर्मल बताता हूँ। रीजन यह है कि कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करना है। और लेक्चर टू में थोड़ा सा अच्छा कंटेंट आपको मिलेगा, तो लेक्चर वन और लेक्चर टू आपको ऑल इन वन का वॉच कर लेना है। अब मैं दिखाने जा रहा हूं आपको कि क्या बनाना है उसको वॉच करने के बाद। वो वॉच कर लोगे तभी बना पाओगे। कल का ये टास्क है, दो तीन दिन थोड़ा हैवी टास्क रहेंगे, उसके बाद धीरे धीरे टास्क और ज्यादा हैवी हो जाएंगे।
हैवी इन द सेंस अभी आपको हैवी इसलिए लगेगा क्योंकि थोड़ा प्रैक्टिस कम रहेगा, बट ड्राइंग एकदम सिंपल सिंपल दूंगा मैं। कौन सी ड्राइंग से आपको जो बनाने हैं, ये बनाना है। कितना सिंपल सा ड्राइंग है ना, लेकिन आपको बनाना है, ठीक है। आपको ये बनाना है, ये कितना है, 120 है, 20 है। अब आप बोलोगे सर इसका डायमेंशन नहीं दिया है, तो डायमेंशन इसमें सबका नहीं दिया जाएगा, फाइंड करना पड़ेगा। कैसे? अगर ये 20 है तो ये भी 20 होगा। तो अब बताओ इसका क्या डायमेंशन होगा, ठीक है, कमेंट करके बताओ इसका क्या डायमेंशन होगा। ऐसे इसमें मिस होता है, इसका डायमेंशन बताओ। सुभाषिस, अमित, ओके, ये देखो इन्होंने 60 बताया है, राजू 20 बता रहे हैं, 30 बता रहे हैं, ठीक है, रशिका 60 बता रहे हैं। नहीं इसका बताओ, इसका 60 कैसे हो जाएगा? ये पूरा 120 है, 20 इधर से चला गया, 20 इधर से चला गया, तो कितना बचा? करेक्ट, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ 20, क्योंकि 20 20 कितना हो गया 40, और उसके बाद फिर 40 आपका ये हो जाएगा, ठीक है। तो इससे आपको ऐसे ही डायमेंशन फाइंड करने पड़ेंगे और ऐसे ही सेम आपको ये बनाना पड़ेगा। बहुत सिंपल है, कुछ देखने में कुछ लग ही नहीं रहा है। 10 10 रेडियस, 10 10 10। आप लेक्चर नंबर 2 जब वॉच करोगे autocad का तो उसमें आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको ये मिलेगा ड्राइंग नंबर 3, ठीक है, जो कि बहुत सिंपल है, केवल और केवल एंगल पर लाइन को ड्रॉ करना है। 120, फिर एंगल फाइंड करो 30, फिर 80 पर जाओगे, फिर ऐसे ऊपर जाओगे, फिर ऐसे इधर जाओगे, फिर ऐसे जाके फिर अंदर का तरफ कॉपी कर लो या फिर ऑफसेट कर लो, ठीक है। केवल इतनी ही ड्राइंग बनानी है, 1 2 3। आप बोलोगे सर बस इतना इजी काम, नहीं भाई अभी रुको। इसके बाद है आपको एम कैड, एम कैड की भी प्रैक्टिस हम कराएंगे आपको, जिससे कि आपका एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए अपने ड्राइंग का। तीसरी बात, चौथी ड्राइंग बनानी है आपको ये, इसमें कुछ भी नहीं है, ठीक है, बहुत सिंपल है, फिर भी आपको बनाना है। उसके बाद ये कितना रहेगा 100, ये इसको भी बनाना है आपको, ये जो कि आपकी पांचवी ड्राइंग्स रहेगी। और उसके बाद छठवीं ड्राइंग्स आपको ये बनानी है, सातवीं ड्राइंग्स आपको ये बनानी है। ओके, तो बस पहले पेज की ड्राइंग्स मैकेनिकल कैड की, पहले पेज की ड्राइंग सिविल कैड की, बस इतना बनाना है। डिस्टेंस लास्ट में नहीं है, यस डिस्टेंस नहीं है, इसीलिए आ, क्या बोलते हैं इसको फाइंड करना है हमें, क्योंकि सारा ओके ओके जस्ट मिनट, डायमेंशन का यूनिट एमएम में रहेगा, सारी यूनिट्स जो रहेंगी एमएम में रहेंगी। एंगल, एंगल एक्चुअली देखो सबका एंगल नहीं दिया जाता है जानबूझ के, आप एंगल फाइंड करना सीखोगे इसमें कि क्या एंगल होगा, जैसे कि इसका देखो थर्टी दिया हुआ है, ये तो डेफिनेटली तुम्हारा नाइन्टी चला जाएगा, मतलब स्ट्रेट ही जाएगा। ये यहाँ से वन फिफ्टी है। अब यहाँ से तुम कैलकुलेट करो कि नीचे आने के लिए कितना आना पड़ेगा, फिर जब यहाँ आ जाओगे तो यहाँ से नीचे आने के लिए तो सीधा आ जाओगे, फिर यहाँ से यहाँ आने के लिए डायरेक्ट मिला सकते हो। ऐसे ही आपको सर्च करने पड़ेंगे डायमेंशंस को, यही तो ट्रिक होती है लर्निंग करने के लिए, ठीक है। देखने में आपको बहुत ईजी लग रहा है, कल आपको दिखाऊंगा, कई लोग इसमें से गलत करके आओगे आप लोग, ठीक है, कई लोग इसमें से गलत कर देते हैं, इसलिए आपको करना है, करने का फॉर्मेट करना होगा। यस, किस फॉर्मेट करना होगा, सबमिट आपको डायरेक्ट डीडब्ल्यूजी में करना है और ऐसे करना है जैसे मैं दिखाऊंगा आपको, ऐसा करना है। अभी भी कोई मीटिंग लेफ्ट नहीं करेगा, अभी भी आपको कुछ काम की चीज़ें बतानी है। अभी फर्स्ट डे मैं ज़्यादा नहीं पढ़ा पाऊंगा क्योंकि डेफिनेटली आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। अभी कई लोग के पास सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम होगा, ऐसे कई लोग का इंस्टॉल नहीं हुआ होगा, I can understand, इस फर्स्ट टाइम ऐसा होता है। तो देखो अपने को कैसे भेजना है, देखो ये आपका जो सीनियर बैच है वो कैसे लिखते हैं वो लोग यहाँ पर स्ट्रक्चर्स gurukul 26, मतलब छठवें महीने में इनका 20 को इनका बैच स्टार्ट हुआ था, इसलिए इन्होंने ऐसा लिखा हुआ है। आपको लिखना है स्ट्रक्चर्स gurukul अगस्त, यहाँ पे देखो आपका बैच का नाम है ना civilengineering अगस्त gurukul, बस ये बैच का नाम डालना है, ऐसे एक कॉपी पेस्ट कर लेना और ये आपको ऐसे लिखना है सब्जेक्ट में ऐसे प्रोजेक्ट वन। डेली आपको प्रोजेक्ट ऐड करते जाना है। दूसरे दिन क्या रहेगा, सब्जेक्ट आपका हमेशा यही रहेगा, civilengineering structures अगस्त gurukul प्रोजेक्ट वन। आज आपने ये डालना है। प्रोजेक्ट वन में सारा कुछ आ गया जितनी ड्राइंग्स आज की है, और सारे ड्राइंग को एक ही पेज में देना है। और उसके बाद कल प्रोजेक्ट टू, परसों प्रोजेक्ट थ्री, फिर प्रोजेक्ट फोर, फाइव, सिक्स, ऐसे करीब करीब हम लोग करीब करीब सत्तर अस्सी प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं, ठीक है। तो मतलब क्या होगा कि अगर आप ऐसे लिखोगे तो ये आइडिया लगेगा कि विनीत ने अब तक में कितना प्रोजेक्ट किया, सिद्धार्थ ने अब तक में कितना प्रोजेक्ट किया, अमित ने कितना प्रोजेक्ट किया, सुभाषिस ने कितना प्रोजेक्ट किया। I can get ideas. DWG में रशिका पूरे जो फाइल फाइल शेयर करनी, देखो आपको सबने भेजा होगा, सबको डीडब्ल्यूजी में भेजना है। देखो इन्होंने staad.pro की फाइल भेजी हुई है एसटीडी में, ठीक है। मेल आईडी आपको ग्रुप में दे दिया जाएगा। वैसे मेल आईडी है gurukul civilengineering at the rate Gmail dot com, मैं ग्रुप में शेयर कर दूंगा मेल आईडी विनीत, क्लियर है। अब चलो बात कर लेते हैं, ये तो रहा क्लास की बातें, ठीक है, जो आपने किया डेफिनेटली अच्छे से करोगे। मैं इसको इसका रिकॉर्डिंग भी दे दूंगा, कुछ लोगों को शायद पहले दिन कन्वीनियंट कम रहा होगा, ठीक है, तो किसी का लॉस नहीं होने पाएगा, ये मेरी गारंटी है। अब हम लोग देखने जा रहे हैं आपको कुछ न, क्या बोलते हैं कि कैसे कि कुछ लोगों के पास autocad का पुराना वर्जन शायद चल ना रहा हो, ठीक है, तो कैसे नया वर्जन इंस्टॉल करना है, या फिर कुछ लोग का डाउनलोड करते समय एरर आ रहा होगा, ठीक है, तो एरर कैसे सॉल्व करना है वो भी इसी रिकॉर्डिंग में शेयर कर देता हूँ, जिससे कि आप रिकॉर्डिंग देखो तो आपको आइडिया लग जाए, ठीक है जी। तो आइए देखते हैं।
जैसे कि आप सबको मैंने बताया था कि इस वेबसाइट पर जाना है और इस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको जस्ट सर्च करना है क्या autocad 2020। कौन सी वेबसाइट है ये, फिर से बता देता हूँ, W W W dot get into P C dot com. इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद autocad 2020 लिखना है, गो। अब गलती आपसे क्या होती है कि आप इसमें से कई ढेर सारे सॉफ्टवेयर मिलेंगे, raster design, design premium, free download, ये सब नहीं देखना है आपको, सिर्फ पहला वाला जो मैंने बता रखा है ये वाला, इसलिए ग्रुप में मैंने लिंक शेयर कर दिया है, ठीक है। autocad 2020 बस यही वाला करना है, नीचे कोई नहीं करना है। AutoCAD 2020 free downloads just click करना है। बाकी मैंने आपको बता रखा था कि यहाँ से जस्ट क्लिक करके डाउनलोड और how to install this software ये भी दे रखा है, कई लोगों ने कर भी लिया होगा। अब कैसे होगा कि कुछ लोग ट्राई किए होंगे दो तीन बार, तो ट्राई करते समय क्या होगा कि आपकी जो फाइलें हैं कंट्रोल पैनल में ऑटोमेटिक आ जाएंगी। तो फिर जब नया वर्जन आप करने का ट्राई करोगे तो पुराना जब रहेगा तो नया होने ही नहीं देगा। तो क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आप सबको ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अभी इन्होंने कमलजीत कौर ने मुझे कॉल किया था, तो देखो उनका भी प्रॉब्लम हुआ था। तो आपको क्या करना है, लिखना है अनइंस्टॉल टूल। यहाँ जो सर्च बॉक्स होता है आपके लैपटॉप में, वहां पर लिखना है अनइंस्टॉल टूल, जस्ट इस पर क्लिक कर देना है, उसके बाद यस कर देना है, तो कुछ इस तरीके से आ जाएगा। तो अगर आपका प्रीवियस कोई भी autocad आपने थोड़ा बहुत ट्राई किया होगा तो वो उसकी फाइलें ऑटोमेटिक डिडक्ट हो जाएंगी। जैसे मेरे पास autocad है, ये देखो, ये एक साथ किया, एक साथ ये डिडक्ट हो गया। 16 है तब मत चेंज करो, 16 बेस्ट वर्जन है, ठीक है, 16 अच्छा वर्जन है, नॉट रिक्वायर्ड टू चेंज। तो यहां से आप क्या करना है, उसको अनइंस्टॉल कर देना पुराने वर्जन को। जिसको भी नया करना है उनकी बात कर रहा हूं, और नया वही करेगा जो 2016 के पहले का वर्जन इंस्टॉल किया है वो, जो 2016 के बाद का किए हैं उनका तो बेस्ट है, या फिर 2016 भी बेस्ट है, ठीक है। तो यहां से आप क्या कर लो, इसको ऑन करके अनइंस्टॉल करोगे तो पूरी फाइलें एक साथ अनइंस्टॉल हो जाएंगे, ठीक है। सर इंटरव्यू के लिए बताइए। अरे भाई पहले क्लास में इंटरव्यू के बारे में कैसे बता सकते हैं आलम, थोड़ा इंतजार करो भाई। पहले क्लास में इंटरव्यू के बारे में कैसे डिस्कस करोगे, कंफ्यूज हो जाओगे। कुछ तुम्हें कोई कमांड पूछना है तो पूछ लो, बट इंटरव्यू के बारे में तो मैं बताऊंगा ना, ठीक है। तो अभी अभी नेक्स्ट हमारा क्या है कि कुछ लोग का ये वेबसाइट खुल नहीं रहा होगा, जैसे कि अभी हमें एक लोग का, दो लोग का ऐसा रिप्लाई आया हुआ है, ठीक है। तो क्या होता है कि आपकी जो विंडोज होती है इसकी सिक्योरिटी रहती है, मतलब इसकी जो सेटिंग्स होती हैं इसमें सिक्योरिटी रहती है कि हम कौन सी टाइप की प्राइवेसी फाइल्स खोलना चाहते हैं, कौन सी नहीं खोलना चाहते हैं। तो इसको छेड़खान करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करना है, ये देख लो, इसे थ्री डॉट्स लिखे हुए हैं, थ्री डॉट्स कॉर्नर पे, ठीक है। इस थ्री डॉट्स पे क्लिक करना तो आपको यहाँ पे मिलेगा न्यू इनकोग्नाइज्ड विंडो, जैसे इस पे क्लिक कर देना, ठीक है। फिर उसके बाद फिर से एक बार क्लिक कर देना, फिर से न्यू क्रोनस बिल्डिंग्स, ठीक है, दो बार कर देना तो आप एकदम प्रॉपर यहाँ पर आ जाओगे। तो यहाँ पर क्या होगा कि आपका क्रोम प्राइवेसी डिटेक्ट नहीं कर पाएगा, आप आराम से यहाँ पर क्लिक कर देना और यहाँ पर क्लिक करके, और जो आपका प्रॉब्लम था ये ऐसे सोल्यूशन उसका होगा। यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे तो आपको प्रॉपर वेबसाइट खुल जाएगी और उसके बाद autocad 2020 गो, ठीक है, और फिर यहाँ से कर लेना। तो जिसका भी नॉर्मल गेट इनटू पीसी नहीं खुल रहा होगा वेबसाइट, वो यहाँ से करेंगे, ठीक है, ओके। अब रही बात कि हम लोग रिकॉर्डिंग्स लेक्चर्स को कैसे वॉच करेंगे, ठीक है, तो अभी उसके लिए मैं स्क्रीनशॉट शेयर कर दूंगा और प्लस ये लेक्चर कहाँ रहेगा वो भी स्क्रीनशॉट शेयर कर दूंगा ग्रुप के अंदर 12 बजे, ठीक है, <coughs> क्योंकि 3 घंटे में रेंडर आ जाता है, ठीक है, 12 बजे वो आ जाएगा। अभी आप ड्रॉ करना प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। उसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, जो स्क्रीन स्विच करने पर आपका आवाज ब्रेक हो जाती है और वो आप बोलते रह जाते हैं, हाँ वो करेक्ट है, सही पकड़ा इसने, मैं भी कभी कभी भूल जाता हूँ, ध्यान रखूंगा उसका भी, करेक्ट है, थोड़ी दिक्कत हो जाती है, वो मिस हो जाता है वो ना, ठीक है। आई जस्ट ट्राई कि जब स्क्रीन शेयर करेंगे उस समय कीप साइलेंट रहेंगे। चलो, होप आप लोगों ने थोड़ा बहुत इंजॉय किया होगा, autocad को एक गो थ्रू हो गए होंगे, एक बार थोड़ा सा रिकॉल हुआ होगा, अच्छा चैम्फर भी था, अच्छा ट्रिम भी था, एक्सटेंड भी था, कई लोग तो रेगुलर यूज भी कर रहे होंगे, अच्छी बात है। तो हमें क्या करना है, इसके बेस पे ड्राइंग्स बनाना है। अभी ड्राइंग्स जब बनाओगे तो आपको कई ढेर सारी गलतियां होंगी, ठीक है, तो वो गलतियां होने दो, ठीक है, वो गलतियां होने दो। अभी हम बताएंगे कैसे एक्सेस मिलेगा, डोंट वरी, हमारी तरफ से कॉल जाएगा। अभी आप क्या कर सकते हो, जो ऑल इन वन है उसमें लेक्चर 1 और लेक्चर 2 autocad का फ्री है, ठीक है, तो उसको आराम से जाके डायरेक्ट कोई भी वॉच कर सकता है। तो आपको तो आज का तो काम वहीं पर हो जाएगा, बाकी कल का भी लेक्चर 4 तक फ्री है वो, तो 2 दिन का हो जाएगा, उसके बीच में फिर आगे मैं आपको गाइड कर दूंगा कैसे क्या करना है, ठीक है। मैं आपको बता दूंगा कहाँ पे है, मैं स्क्रीनशॉट सब शेयर कर दूंगा। अब कोई किसी और का क्वेश्चन है तो पूछ लो आराम से, कोई ये मत सोचना कि क्या दिक्कत है। देखो अब पहले दिन में इससे ज्यादा अगर हम गए ज्यादा डिटेल में तो आप कंफ्यूज हो सकते हो, इसलिए इससे ज्यादा हम लोग नहीं जा सकते हैं एक क्लास के अंदर। हाँ जी पटेल जी बोलो।
हमको इस अ, जो असाइनमेंट है उसको कहाँ सेंड करना पड़ेगा?
मेरा मेल आईडी मैं तुमको ग्रुप में शेयर करूंगा, उस मेल आईडी पर, ठीक है, मैं मेल आईडी तुमको शेयर
हम्म, ठीक है सर, लेकिन मेरा अ, ठीक मेरा सर जो वर्जन है वो दो दो हज़ार तेरह का है, टू थाउजेंड थर्टीन मेरा जो वर्जन है।
बोलो। 2013 कोई दिक्कत नहीं है, लोअर वर्जन की फाइल तो हायर वर्जन में खुल जाती है ना,
हाँ। ठीक है सर।
ठीक है, ओके।
ठीक है।
चलो यहाँ
और सर ये जो प्रोजेक्ट मिला है वो कहाँ से हमको डाउनलोड करना पड़ेगा, जो अभी आप दिखाएं जो असाइनमेंट
ये सब तुमको ग्रुप में आ जाएगा, सब कुछ ग्रुप में आएगा, ठीक है, सब कुछ ग्रुप में आएगा।
ठीक है सर।
कैसे लेक्चर वॉच करना है वो भी ग्रुप में आएगा, क्या क्या बनाना है वो भी ग्रुप में आएगा, सॉफ्टवेयर का लिंक ऑटोमेटिक ग्रुप में आ चुका है, तो सब कुछ ग्रुप में आता जाएगा, ठीक है, जो पढ़ाएंगे वो भी ग्रुप में आता जाएगा।
ठीक है सर।
ठीक है।
चलो हाँ जी बोलो। ये मुझ क्रिक क्या नाम रखे हो यार तुम? फॉरेनर स्टूडेंट आ गया क्या मेरे पास?
अरे सर मैं मुजाहिद हूँ।
थोड़ा तेज बोलो, माइक आवाज नहीं आ रही।
सर मैं मुजाहिद बोल रहा हूँ सर।
अच्छा ओके ओके मुजाहिद बोलो ना, थोड़ा सा स्लो आ रही थी स्पीड, इसलिए थोड़ा तुमको या तो पास रखना पड़ेगा, ईयरफोन वगैरह यूज करना पड़ेगा। मैं सुन गया तुम्हारी आवाज, समझ गया मैं।
सर ये एप्लीकेशन में नाम चेंज करना था।
अच्छा नाम चेंज करना है, ओके चलेगा। मुझे ना सैटरडे को इन्फॉर्म करो, या तो मुझे डायरेक्ट कॉल कर लेना सैटरडे को, सैटरडे को कर देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हो जाएगा।
लिया था वो ऐसे इस तरीके से नाम इसलिए।
ओके एक्चुअली यार तुम्हारी आवाज़ नहीं आ रही है मेरे पास सही से, बस इतना मैं समझ पाया कि एप्लीकेशन में नाम चेंज करना हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है,
Okay sir.
ठीक है, चलेगा। और कोई दिक्कत रहेगा मुझे कॉल कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ ब्रजेश बोलो। हेलो, माइक आप लोगों ने ऑन किया है, आवाज़ शायद नहीं आ रही, स्लो चलता है। autocad वर्जन थोड़ा स्लो, नहीं एटीन अच्छा है यार, मतलब ट्वेंटी तो और अच्छा है। हाँ तुम्हारी आवाज़ नहीं आ रही है सुभाषिस, मे बी ईयरफोन वगैरह लगाए हो या फिर ईयरफोन हटा दो, अगर ईयरफोन नहीं लगाए हो तो ईयरफोन लगा लो, ऐसा कुछ कर लो, आवाज़ नहीं आ रही है। और कोई बोलेगा? हाँ जी ब्राजेश, आपने माइक ऑन किया हुआ है, आप भी कुछ नहीं बोल रहे हो या फिर आपकी आवाज़ नहीं आ पा रही है? जब ऐप को ओपन करोगे तो वहाँ पर वॉइस का ऑप्शन पूछता है, ठीक है। हाँ तो ईयरफोन हटा दो, ईयरफोन हटा दो। फिलहाल कोई दिक्कत रहेगा तो अभी नौ से साढ़े नौ मेरा टाइम पूरा फ्री है, तो आप आराम से।
Audible sir?
एस हाँ जी अभी आ रही है, अब आ रही है, बोलो, अब आ रही है,
ऑडिबल? अच्छा अच्छा, वही चेक करना था कि आस- आवाज आ रही है कि नहीं।
ठीक है, चलो ठीक है, ओके।
फ्यूचर में काम आएगा इसलिए सर।
हाँ कोई बात नहीं, बिल्कुल सही बात है। अमन बोलो, चलेगा।
ओके सर.
अ, सर सर ये हमारा एसएपी नाम का कौन सा कोर्स होता है ये भी हम करेंगे? एसएपी सैप
सैप टू थाउजेंड होता है, वो ई टैप का ही दूसरा भाई है, ई टैप का दूसरा भाई है, लेकिन ई टैप्स पे ज़्यादा इंडिया में काम होता है, एसएपी पे कम होता है।
वो क्या होता है सर?
एसएपी होता है कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स के लिए, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर जो बनते हैं उसके लिए होता है।
अच्छा अच्छा।
जनरली कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स बहुत कम इंडिया में तुमको देखने को मिलेंगे।
हम्म,
तो अच्छा है सॉफ्टवेयर, सीखना चाहिए, ठीक है।
अच्छा।
लाइक अगर फॉरेन वगैरह में जा रहे हो तो एसएपी अगर सीख के जाते हो तो और अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, बट ई टैप का ही दूसरा भाई है वो, क्योंकि वो सीएसआई कंपनी ने ही उसको भी बनाया है और इसको भी बनाया है,
हम्म, अच्छा। अच्छा।
ठीक है।
ई टैब मतलब काफी है मतलब कर सकते अगर कर लिया तो।
ई टैप ही काफी है तुम्हें, मतलब तीन चार साल तक लिए ई टैप सफिशियंट है, ठीक है, चलेगा, ओके।
अच्छा ठीक। ठीक है सर ठीक।
और किसी को कोई क्वेश्चन है पूछ सकते हो, ओके।
ओके सर।
हाँ मोहित बोलो।
डिजाइन तो सेप में ही करेंगे ना?
सॉरी, फुटिंग का बोल रहे हो?
फुटिंग का डिजाइन तो SAP
वो वो safe है, safe, वो safe है, ये सैप की बात कर रहा है। safe अलग है और safe अलग है, वो सैप अलग है, ठीक है। ये इसकी बात कर रहा है एस ए, ये, ये हाँ ये बात कर रहा है एस ए पी 2000 की, और तुम बात कर रहे हो S A F E safe, ठीक है।
SAP two thousand.
तो safe में फुटिंग का डिजाइन तो हम लोग करेंगे करेंगे, ये एस ए पी 2000 की बात कर रहा है, समझे क्या? चलेगा, ओके। और किसी कोई क्वेश्चन है?
Okay sir. Yes sir.
हाँ बोलो। ठीक है, किसी को कोई डाउट रहेगा, ठीक है, अगर फिर भी इंस्टॉलेशन में कोई प्रॉब्लम आएगी तो मुझे आ, क्या बोलते हैं डीएम कर देना, ठीक है। तो जैसे मुझे टाइम मिलेगा, या फिर आप अपना ना जो भी एरर आ रहा होगा उसको फोटो खींच के भेज देना, ठीक है। जैसे कि अभी यहाँ पर कौर ने मुझे अपना स्क्रीनशॉट से एरर बताया तो मैंने इनको बता दिया कमल रूप कौर को कि कैसे करना है। तो आप लोग भी ऐसे स्क्रीनशॉट से एरर शेयर कर सकते हो। देखो क्या होता है, कोई बड़ी बात नहीं है। स्टार्टिंग में जब हम autocad वगैरह या फिर कोई भी सॉफ्टवेयर जब सीखना स्टार्ट करते हैं, थोड़ा बहुत आ, हम लोग इतना लैपटॉप से यूजर फ्रेंडली नहीं रहते हैं ना, तो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स होती है। एक दो दिन में सब सॉल्व हो जाता है, फिर आप एकदम उसके लिए उसके दोस्त हो जाते हो, फिर तो आपसे उसकी बातें होती रहती हैं, ठीक है। परेशान बिल्कुल नहीं होना है। होप आपने एक बार autocad को रिकॉल किया होगा, आपके माइंड में आया होगा कि अच्छा ये ये autocad है। autocad अभी इन्होंने क्वेश्चन पूछा था, अभिजीत ने पूछा था कि autocad सर कितने दिन चलेगा। जिस दिन मुझे लगे कि आपने autocad परफेक्ट ड्राइंग बना के दे दिया है वर्मा जी, उसी दिन स्टॉप हो जाएगा। अप्रॉक्स पंद्रह दिन से बीस दिन के आसपास चलता है। पंद्रह दिन तो फिक्स है, मतलब दो वीक तो कोई दाग नहीं है, तीसरा वीक भी लगेगा अगर आपका ड्राइंग्स मतलब आपके बैच का परफॉर्मेंस का जो ड्राइंग्स रहेगा लेवल उसका अगर हाई नहीं हो पाएगा तो। जब आप प्रॉपर मुझे प्रोजेक्ट सबमिट करना सीख जाएँगे, structural project, architectural project submit करना सीख जाएँगे, उसी दिन बंद कर दूँगा, ठीक है। बट तब तक नहीं जब तक कि आप प्रोजेक्ट सबमिट नहीं कर पाते। उसके बाद एक टेस्ट होगा, उस टेस्ट में अगर 50% के ऊपर नहीं हो तब तक नहीं, ठीक है। टेस्ट होगा आपका, उसका 50% भी पर्याप्त होता है। लोग 50% भी क्रॉस नहीं करते हैं, कुछ लोग कर भी लेते हैं। तो वो करने के बाद जैसे आप टेस्ट परफॉर्म करते हो अच्छे से, हम आगे चले चलेंगे, ठीक है। हमें क्या है, हम, हमें तो देखो स्पीड में हमको भागना ही नहीं है, हमको धीरे धीरे चलना है, परफेक्टली चलना है, ठीक है। चलो ठीक है जी गाइस, कल आप लोग बनाएँगे, मैं मेल आईडी वगैरह सब कुछ आपको ग्रुप में शेयर कर दे रहा हूँ। कुछ किसी को दिक्कत आए तो डीएम भी कर सकते हो मुझे, बारह बजे मैं आज फ्री हो जाऊंगा, तो आप मुझे डीएम भी कर सकते हो कि सर मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है, कैन यू हेल्प मी। और डेफिनेटली आपको पहले ट्राई खुद से करना चाहिए, ठीक है, तब मजा आएगा आपको, सीखने को मिलेगा। चलो बाकी कल मिलेंगे, कल नेक्स्ट इंटरेस्टिंग लेक्चर है तो उसको भी देखेंगे और वो भी सरप्राइज रहेगा आपके लिए। चलो ओके।